तो यह देखिए आज हम आपके साथ में हमारी से इफ्तार तक की वीडियो शेयर कर रहे हैं तो सेरी में आज हम बनाने जा रहे हैं सिंपल सी खिचडी तो जिसके लिए हमेने पीली मुंग दाल हरी मुंग दाल जो छिल्टे वाली होती है और राइस तीनों की कौंटिटी सेम अब इसका डबल हमें पानी लेना है हम इसे बगारनी रहे हैं डर्यक बनाए है क्यूंकि इतना मतलब टाइम नी होता ही और हमारी सेरी थी तो हमें साथ हैवी भी खाना नी था तो इसके लिए हम लाइट एक कर रहे हैं और इसमें अभी जाएगा वाफ आनियन है अगर तो अची तरीके से यह इसमें डाल देंगे आप चाहो तो इसे बगार के भी डाल सकते हो पहले आप घी डाल के यह सारे चीजे दाल दीजिए उसके बाद में आपका राइस और चावल डाल दीजेगा और अभी हम इसमें एड कर रहे हैं देशी घी घी डालने से इसका खराब हो जाएगा और देशी घी अगर आपके पास नहीं है तो आप कोई भी नॉर्मल डालडा घी भी डाल सकते हो लेकिन आपको इसे गरम-गरम सर्फ करना है और यह आम टाइम में हम बच्चों को भी बना के दे सकते हैं बहुत ही अच्छी बनके रेडी होती है और यह दे नहीं हमारी राद के सबजी बचीती भाजीती मिक्सी बैज हमने बनाए से तो वसक्ते अच्छी तरीके से ऑम हम बाजी बना लिए कि रख देखिए अचि पर दियम्स नंसे तो यह मैंने एक कप भर के दही ले ली हूँ क्योंकि सैरी में दही खाने से पेट में ठूड़ा थंडा भी रहता है और अच्छा भी लगता है और थोड़ा भारा लगता है हमें और हमारी खिच्डी भी हो गई है माशाला से गरम गरम और गरम खाना सहरी में तो बहुत मज़ा आ जाता है क्योंकि हम सोके उड़ते हैं फिर थोड़ा मतलब थकान जैसी पतानी लगती है तो ठंडा ठंडा खाना खालो तो इतना मज़ानी आता है हमें और यह देखिए माशा इसकी वीडियो मैं आपके साथ में शेयर करी थी रमजान प्रपेरेशन में तो यह मैं थोड़ी सी हजबन ने चट्नी मांगे थी तो मैं यह चट्नी एट कर रहीं इसके साथ में खिच्डी के साथ में और यह देखिए हमने दूद गरम कर लिए है आज का फॉर्स दी था त इसके साथ में देखिए हमारी सेरी कंप्लेट हो गई थी और अभी हजबन जा रहे है नमास पढ़ने के लिए वासम देखिए मशनल से कितना अच्छा लग रहा था सुबह सुबह थंडी ठंडी हवाय चल रही थी बहुत ही अच्छा लग रहा था और काफी सुकून लगता है यह देखिए कितना अच्छा क्लाइमिट लग रहा था और इतने टाइम में भी परिंदों की भी चहल पहला आवास आ रही थी और यह देखिए अभी बज़ रहे हैं दुपहर के तीन और हम नमाज वगरा पढ़के सफारी को चुके थे और अभी मैं बनाने जारी हैं हमारी इफ्तारी की तैयारी करने तो यहां पर हमने लिए हैं तीन से चार लॉंग है पांसे छे काली मिरी है और दो तुकडी दालच करीब नमक है और यहां पर अभी जाएगा इसके अंदर एक टेबल स्पून भर के जिंजर और गार्लिक पेस्ट और अची तरीके से हमें इसे मिक्स कर लेना है और इसके बाद में अभी हम एट करेंगे इसमें हमारा चिकन चिकन मैं यहां पर ली हूँ 1 kg है यह 1 kg हमने बोन चिकन भी ले सकते हो और अभी हम इसे बॉल होने के लिए रख देंगे और यह देखिए हमारे पास में बॉल चिकन भी रखा हुआता है लेकिन मैंने सूच चलो अभी इफ्तारिया वगरा दावाते रहेगी तो इसमें काम आ जाएगा और हमने अंडा भी बॉल करने रखे चिकन एक ब्रेड रोल बहुत ही यमी बनके रेडी होते हैं इसकी रेसेपी भी हम आपके साथ में शेयर करेंगे और हमने थोड़ा जादे बनायते हैं तक हमें बात में भी काम आ जाए तो मैं अभी सिर्फ हमारे भर का एट इसमें फ्राइ करूंगी तो मैंने इसमें हमारे कि इसकी रेडेखे हैं भी सीज़ा देखाए उस प्राइगा आप इसमें इसमें अछे रोल यह प्राइग कर में रहां हैं निए भी ड्याशन के प्रयला के लिए यह अर कि अग्ण्या निंग कर दोच देख सकते हो और कि यह बनाँ हमारे के बहुत पत्ते के बहाँए और यम्मिके समोसे ठीसिप्याप्राम है या कि अचिकाम और आपके मीज़रे में its we twepor the 극 कया कि अचिकाम में रिखक में अचिकाम थर्माइब करणाफ should I add a few rolls with यह देखिए हमारे पालक के भजी है बहुत ही टेस्टी बहुत ही यमी बनके रड़ी होते हैं हमारा जो बेसन का प्रेमिक्स था हो तो उसकी वज़े से हमारा जादर टाइम वेस्ट नहीं हुआ फटाफ़ड हमने खाली पानी आट करें और हमें नमक चखने की तीखा चखने क और यह देखिए हमारे भजी है पालक के भजी है और बहुत ही एजी बनते हैं यह इसे भी जैसे हमारे भजी फ्राय करते हैं बस वैसे ही करना होता है और एजी बनके रेड़ी हो जाते हैं तो यह भजी भी हमारे बनके रेड़ी हो गए थे तो इसे भी हम निकाल लेंगे औ लिए मिमादी तर से शर्बत टे के करीब अभी मुजीतों यो च्गटों सिरूप आप दोजान वा oh अपि बनानी में टीजस के यह यह दुस्थ जर यह दो में पूर्म केस बना सकते है लह जुए इसके लिए मैंने सोड़ा बनाई हूँ वरना हम रमजान में सोड़ा हुआटी करते हैं एप्रुट्स लिए हममारे बच्छे意 हवासा उन evolved भरी कहा skrangने हम आल ý ू होना डौस kinda प mushroom method जो रहते हैं जिसी देचेई दू हानी कज़िए और को मास पढ़ने की ट्राय कर रहा था और अभी जैन और मेरे हजबन सबजन हम रोजा कुल रहे हैं तो इसी के साथ मैं आपको हमारी वीडियो कैसे लगी ज़रूर लाइक करेगा शेयर करेगा और कमेंट करके हमें बताइएगा और अगर आप हमारे चैनल पे न्यू है तो हमें आसानी से यह सारी चीज़े हमारे घर में अविलिबल होती है और बहुत ही यमी बनती है और यह देखिए मैं आपको समोसा भी दिखाऊंगी यह देखिए हमारे खीमे के समोसे कितने यमी थे बहुत ही टेस्टी थे इसके फीलिंग तो बहुत ही अच्छी रहती है खीमे के स और इफ्तारी के लिए अजान होने वाली थी तो इसके लिए हम सब बैड़ गयते दसर खान पर और जैन के जो प्राउंस मैंने आपको वीडियो में बताई थी प्रिपैर करके रखी थी पहले से मसाला लगा के तो वह मैं भी नमास के बाद में जैन को देरी हूं बना के फ्रा है बवाईी है अँई हम में भी5 खवना के चिए घराहे है बाई गये आड़ के बाद लाद में रहा सहों जाए सांगी है अुई है बाद मैं में रहा है सक्वा बाद में जा बाद में जार हम आ likewise हुईत बार।台灣 आर बाई हॉट एम kilo a ये वावपनों है नवा समार बाद मतो झाल झाल